Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi Maths Classes. आज इस वीडियो में हम करेंगे जो हमारा चैप्टर नंबर 15 है, Perimeter and Area Class-6 में। इसका जो पेज नंबर नेक्स्ट पेज है 218, लास्ट में क्वेश्चन नंबर फाइव, 4 और 5 है, बेसिक्स क्वेश्चन है ये, ये हम करेंगे। तो क्वेश्चन 4 देख लेते हैं एक बार क्या है। पहले एक बार ध्यान से स्टेटमेंट पढ़ेंगे। Find the area of a rectangular playground which is 36 metre long and 24 metre wide. अब यहाँ पर इन्होंने बोला कि रेक्टेंगुलर है तो मुझे यहाँ पर एक रेक्टेंगल, या तो आप रेक्टेंगल बना लो या फिर आप सिंपली यहाँ ऐसे लिख भी सकते हो। चलो मैं लिख कर ही करा देती हूँ। Find the area of rectangular playground which is 36 metre long, means हमें दी हुई है लेंथ ऑफ रेक्टेंगुलर प्लेग्राउंड, हमें इसकी लेंथ दी हुई है कितनी है, 36 मीटर, ठीक है। और वा-, वाइड बोला, वाइड को विड्थ कह लो या ब्रेड्थ कह लो, एक ही बात है, ठीक है। विड्थ लिखोगे वो भी चल जाएगा। विड्थ ऑफ रेक्टेंगुलर प्लेग्राउंड ये है 24 मीटर, ठीक है। अब मुझे फाइंड करना, फाइंड द एरिया, तो हम लिखेंगे देयरफॉर, ऊपर एक डॉट नीचे दो डॉट, ये देयरफॉर का सिंबल होता है। Therefore area of rectangular playground. अब रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ, या फिर लेंथ मल्टीप्लाई विड्थ लिख दोगे डब्ल्यू तो भी एक ही चीज़ है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, मीन्स 36 और 24 को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई, ठीक है। तो यहाँ हम जो हमारा रफ वर्क के लिए स्पेस है राइट हैंड साइड में, 36 को मल्टीप्लाई करेंगे 24 से, ठीक है। तो यहाँ से देखो four six are twenty four, four three are twelve, twelve plus two fourteen, thirty six को टू से करेंगे तो 72, ठीक है। 4 यहाँ पर 6 और यहाँ 8, eight sixty four, eight sixty four सब कुछ मीटर में है तो मीटर, और क्योंकि एरिया है तो एरिया हमेशा स्क्वायर यूनिट में है, तो ये आपका क्या आ जाएगा आंसर 864 मीटर स्क्वायर। नेक्स्ट है question number 5, one side of a square tile is 15.6 centimetre. तो हमें दी, क्योंकि स्क्वायर टाइल है तो हम लिखेंगे side of square, side of square हमें दी है 15.6 सेंटीमीटर, ठीक है। Find the area of tile, अब मुझे निकालना है एरिया ऑफ स्क्वायर टाइल, ठीक है।
अब टाइल आपकी स्क्वायर शेप की है, इस तरीके से स्क्वायर होता है। आपको पता है इसकी क्या होती है, साइड, ये भी क्या होती है, साइड। आपको क्या करना है, जब आपको स्क्वायर्स का Area निकालना है तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, साइड मल्टीप्लाई साइड। मीन्स आप one fifty six, fifteen point six को 15.6 से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। तो हम फिलहाल डेसिमल नहीं लग, लगा रहे हैं, 156 को 156 से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। तो यहाँ पर मैंने इनको मल्टीप्लाई किया तो यह आता है two forty three, two four three three six, ठीक है, 24336। अब डेसिमल के बाद एक अक्षर यहाँ पर है, एक डेसिमल के बाद डिजिट यहाँ, तो डेसिमल के बाद टोटल 2 डिजिट है, तो पीछे से 2 डिजिट काउंट करो, 1 2 यहाँ पर डेसिमल, ठीक है। सब कुछ सेंटीमीटर में है, साइड सेंटीमीटर में तो सेंटीमीटर, लेकिन हमें जो स्क्वायर टाइल है उसका Area फाइंड किया है, Area हमेशा यहाँ 2 लिखा जाएगा स्क्वायर यूनिट्स में, ठीक है। तो आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ पर आपके जो Do You Remember से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है वो सारे कंप्लीट हो गए हैं। इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे हमारी Worksheet-1, Chapter-15 Worksheet-1, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.